हेलो दोस्तों, नमस्कार। मास्टर TECHNICIAN चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जान लेंगे Tata Ace Gold diesel B S six गाड़ी है, उसमें 700 सीसी का इंजन है, तो उस इंजन का Engine Timing कैसे सेट करें इसके बारे में आज जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहले इंजन को क्लॉकवाइज घुमा के टीडीसी पे हमें लॉक करना है। तो इसमें हमें flywheel लॉकिंग पिन के सहारे से हमको flywheel को लॉक करना पड़ेगा। देखो ये लॉक हो गया है। अब दूसरा हम देखेंगे कि F I P high pressure pump है, वहाँ पे भी एक Timing गियर पे लॉक का जगह दिया हुआ है, तो ये जगह पे भी हमें एफ आई पी गियर को लॉक करना पड़ेगा। उसके बाद ये कैमशाफ्ट गियर आता है। कैमशाफ्ट गियर के वहाँ जो कैमशाफ्ट का Timing गियर है वहाँ पे हमें एक गाइड पिन से लॉक करना पड़ेगा, क्योंकि कैमशाफ्ट का गियर है उसके पीछे एक प्लेट लगी हुई है जो कैमशाफ्ट सेंसर के सिग्नल के लिए दिया गया है, तो उसी के लिए हमें इसको लॉक करना पड़ेगा। अब आते हैं कैमशाफ्ट का पीछे की तरफ लॉक। यहाँ सिलेंडर हेड के पीछे की तरफ हमें एक प्लेट से लॉक करना, लॉक करना पड़ता है। वो लॉक पट्टी हमें दिया गया रहता है। अगर लॉक पट्टी नहीं रहेगी तो चार एम एम की प्लेट अगर छोटी मिलेगी तो वहाँ पे हम डाल के उसको लॉक कर सकते हैं। अब ये सब चीज़ें लॉक होने के बाद हमें Timing belt चढ़ाना है। तो Timing belt चढ़ाने के लिए हमें क्या करेंगे, क्रैंक के आगे वाले साइड से, जैसा ये देखो हमने आगे video में दिखाया है कि इस डायरेक्शन से हम हमें खींच के Timing belt लगाना पड़ेगा। लगाते समय उसमें हमें प्ले नहीं मिलना चाहिए। अब खींच के लगाने के वजह से अब लेफ्ट साइड में जहाँ पे टेंशनर है वहाँ पे हमें प्ले मिलेगा, तो प्ले को ख़त्म करने के लिए हमें टेंशनर को एडजस्ट करना पड़ेगा और जितना चाहिए उतना ही टेंशन हमको रखना होगा। जो टेंशनर पुली पे डायरेक्शन दिया है उस हिसाब से डायरेक्शन में घुमा के हमें टाइट करना है। वो भी मैनुअल में दिया हुआ रहेगा, जितना टॉर्क लगाना है उस हिसाब से हमको टॉर्क लगाना पड़ेगा। अब जो कैमशाफ्ट का Timing गियर है और कैमशाफ्ट इसमें लूज रहता है, फ्री रहता है, तो उसको भी हमें टाइट करना ज़रूरी है। कैमशाफ्ट को प्रॉपर जगह पे सेट करके जो कैमशाफ्ट का Timing गियर है उसका माउंटिंग बोल्ट को भी हम टाइट कर देंगे। जो भी मैनुअल में उसका टाइम, टाइटनिंग टॉर्क दिया रहेगा उस हिसाब से हमको टाइट करना है। अब ये Timing गियर के सब नट बोल्ट वगैरह टाइट होने के बाद हमको वापस रीचेक करना ज़रूरी है कि जो हमने ये टाइमिंग सेट किया है वो प्रॉपर है कि नहीं। इसके लिए हम क्या करेंगे, इंजन को मतलब क्रैंकशाफ्ट को दो राउंड क्लॉकवाइज घुमाएँगे। उसके लिए हमने जो लॉकिंग लॉक करने के लिए जो जो सिस्टम लगाया हुआ था, एक flywheel का लॉकिंग पिन हो गया, आगे टाइमिंग का पिन, हाई प्रेशर पंप का टाइमिंग पिन हो गया, एक कैमशाफ्ट का Timing गियर है उसके ऊपर गाइड पिन लगा हुआ था वो भी निकालेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, अब बचा हुआ पीछे का cam shaft lock प्लेट उसको भी निकालेंगे।
इसको निकालने के बाद हम क्या करेंगे, इंजन को पूरा दो राउंड घुमाएंगे। अब हमारे दो राउंड घुमा के पूरे हो गए। अब ये घुमाने के बाद हमें ये चेक करना है कि वापस हमारा टाइमिंग परफेक्ट है कि नहीं। इसलिए हम क्या करेंगे, अब पहले flywheel को लॉक करेंगे पिन डाल के। लॉक हो गया। अब देखेंगे हाई प्रेशर पंप, वहाँ पे भी टाइमिंग बराबर है कि नहीं, वो भी उसका भी टाइमिंग पिन डालेंगे। उसके बाद कैम शाफ्ट गियर है, वहाँ पे भी उसका पिन डाल के चेक करेंगे वो अपने जगह पे है कि नहीं, वो सही से लग रहा है कि नहीं। उसके बाद पीछे आ गया हमारा कैमशाफ्ट लॉकिंग टूल, उसको भी लगा के देखेंगे वो अपने सही जगह पे बैठ रहा है कि नहीं। अब ये कैमशाफ्ट गियर के पीछे जो प्लेट दिया है उसको लॉक करने के लिए इसलिए टूल दिया गया है कि जो कैमशाफ्ट का सेंसर लगता है तो सेंसर उसके साथ अलाइन रहना चाहिए, मतलब सेंसर उसी के सामने आना चाहिए। इसलिए हमें ये कैमशाफ्ट के गियर के यहाँ पे हमको पिन डाल के रखना है। तो दोस्तों आपको ये video कैसे लगे ज़रूर बता देना, लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।